Good morning to all class seventh A और बी के बच्चे जो हिंदी पढ़ते हैं। हम आपको पढ़ा रहे थे कविता आठ नीति के दोहे। इस नीति के दोहों में कबीर दास जी के बाद शुरू करते हैं रहीम दास जी के बारे में। रहीम दास जी ने भी सज्जन पुरुषों के बारे में वर्णन किया है। ध्यान से देखिए, पढ़ते रहिए, समझते रहिए। और एक बात और है कि आप अपने घर पर ही बैठिए, सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए, आसपास अपने साफ सफाई का ध्यान रखिए और जो हमारा यू टू एग्ज़ाम शुरू हो चुका है उसकी तैयारी और एग्ज़ाम भी अच्छी तरह से आप घर पर ही रिवीजन करते हुए अच्छी तरह से देते रहिए, ठीक है। चलिए नीति के दोहों में कविता आठ में हम पढ़ाते हैं भाग दो, क्लास सेवेंथ और ए और बी के बच्चे जो हिंदी पढ़ते हैं उनके बारे में। आ, हम आपको रहीमदास जी के कुछ शब्दों के बारे में यहाँ पर किस प्रकार से उन्होंने वर्णन किया, यहाँ देखिए। रहीमदास जी कहते हैं याचकता रहे, कहने का मतलब जो मनुष्य जो होते हैं वो बहुत ही सज्जन पुरुष, नेक महापुरुषों के बारे में, संतों के बारे में उन्होंने वर्णन किया है। रहीमन याचकता गहे बड़े छोटे हुई जात, नारायण हूँ को भयो बावन अंगूर गात। दूसरा है रहीमन धागा प्रेम का मत तोड़ो चटकाए, टूटे से फिर ना जुड़े, जुड़े गांठ पड़ जाए। रहीमन पर उपकार में <clears throat> करत बड़े नहीं बीच, मांस दियो सीवी भूप में दीनो हार दधीची। जो बड़ेन को लघु कहे नहीं रहीम घटी जाही, गिरिधर मुरलीधर कहे कछु दुख मानत नाही। कुछ इस तरह से इन दोहों का जो वर्णन जो है वो रहीमदास जी ने किया है, ठीक है। अब इनके जो अर्थ हैं वो हमने आपको यहाँ पर डायरी पर लिख कर बताने की कोशिश की है। इधर देखिए, यहाँ पर लिखा है, ठीक है, क्लास सेवेंथ ए और बी के बच्चे जो हिंदी पढ़ते हैं, ठीक। भाग दो में देखिए, जो हमने आपको शुरू में दिया था रहीमन याचकता गहे, ठीक है, वो यहाँ पर इसका अर्थ है कि रहीमदास जी कहते हैं कि भिक्षा मांगने वाला बड़ा व्यक्ति भी छोटा हो जाता है। अगर कोई भीख मांगता है वो भी अपने उस काम की वजह से छोटा हो जाता है। आ, क्योंकि भगवान विष्णु को भी भिक्षा मांगने के लिए महाराज बलि के पास बावन उंगली यानी कि फिफ्टी टू फिंगर्स जो आकार बनता है, है ना, उस बावन उंगली का एक छोटा सा बौना वामन ब्राह्मण बनकर अवतार लेना पड़ा था, ठीक है। आगे देखिए, रहीम जी कहते हैं दूसरे दोहों में कि प्रेम का नाता जो होता है, प्रेम का जो नाता होता है, रिश्ता, वो बहुत नाजुक होता है, इसे तोड़ना उचित नहीं है। यदि प्रेम का नाता एक बार टूट जाता है तो उसे जोड़ने पर उसमें गांठ पड़ जाती है। जुड़ तो जाता है वो, लेकिन उसमें पहली वाली जो बात होती है वो नहीं होती है। अब आ जाइए तीसरा दोहा जो आपने पढ़ा उसका अर्थ यहाँ पर है। रहीमदास जी कहते हैं कि मनुष्य मनुष्य को भलाई करने में अपना पराया मित्र, है ना शत्रु आदि नहीं देखना चाहिए। क्योंकि राजा शिवी ने, एक राजा था, प्राचीन काल की बात है, राजा शिवी ने कबूतर जो पक्षी है, उसकी प्राण रक्षा के लिए, यानी उसकी जान को बचाने के लिए प्राण रक्षा हेतु अपने शरीर को और दधीची ऋषि ने अपने अस्थियों को दान कर दिया था। एक छोटे से पक्षी के लिए अपने प्राणों की आहुति दे दी थी उन्होंने। अगला देखिए रहीमदास जी कहते हैं कि बड़ों को छोटा कहने से बड़े का बड़प्पन, उसका बड़प्पन जो है वो कम नहीं होता है। क्या मतलब हुआ? रहीमदास जी इन दोहों में कहते हैं कि हमने आपको अभी पढ़ाया था ये दोहे, जो बड़ेन को लघु कहे, नहीं रहीम घटी जाही, गिरधर मुरलीधर कहे, कछु दुख मानत नहीं। कबीरदास जी कहते हैं कि बड़ों को छोटा कहने से बड़े का बड़प्पन कम नहीं होता है, क्योंकि गोकुलवासी, जो गोकुल में रहने वाले लोग हैं, श्री कृष्ण को, अपने भगवान को मुरलीधर कहते हैं, माखन चोर कहते हैं, आदि नामों से पुकारते हैं। इससे श्री कृष्ण की महिमा, उनकी अहमियत, उनकी जो खासियत है, उसमें कोई अंतर, कोई फर्क नहीं होता है, वो ज्यों का त्यों बने रहता है। तो कहने का अर्थ हुआ कि आप बड़ों को जो बड़े होते हैं उनको छोटा कहने से या किसी और नाम पुकारने से उनका बड़प्पन जो होता है वो कम नहीं होता है, ठीक है। इसीलिए गोकुलवासी भी कृष्ण को मुरलीधर कहते हैं या माखन चोर कहते हैं या कुछ और नाम से कहते हैं, ठीक है ना। तो इन नामों से पुकारने के बाद भी कृष्ण की महिमा में कोई अंतर, कोई फर्क देखने को नहीं मिलता है। तो इस प्रकार ये कुछ यहाँ पर ये रहीमदास जी के जो शब्द हैं, ये नीति के दोहे हैं, इनको वर्णन उन्होंने कुछ इस प्रकार से किया था, इनके अर्थ यहाँ है, तो इनको आप पढ़ते रहेंगे, समझते भी रहेंगे, ठीक है। और अपने घर पर ही रहिए, सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए, और अपनी जो पढ़ाई है, जो यूट्यूब एग्जाम चल रहा है, वो आप अच्छी तरह से उसका रिवीजन उनके बारे में पढ़ते रहिए, समझते रहिए। धन्यवाद।